स्वागत है आप सभी का मेरा यूट्यूब चैनल ziro में। आज हम लोग similarity चैप्टर पर डिस्कशन करेंगे जो कि class 10 का cbse और icse दोनों के लिए ही इम्पोर्टेंट है। अच्छा चैप्टर, इजी चैप्टर है। तो शुरुआत करते हैं, क्या है similarity चैप्टर। अच्छा, मैंने अभी बोला similarity, तो वो similarity होता क्या है? similarity, ठीक है ना। तो similarity का सिंबल अगर हम लोग बात करें तो वो तुम्हारा ये होता है, ठीक है ना। दो डायग्राम मैथ में जिसका शेप सेम है पर साइज अलग-अलग है, तो उसे हम लोग similarity बोलते हैं, ठीक है ना। ये बात था यहाँ। चलो ठीक है, similarity तो समझा दिया हमने कि similarity वर्ड क्या है, जिसका शेप सेम हो, सेम हो पर साइज अलग-अलग हो। जैसे कि मैं बात करूँ, एक सर्कल है, ये भी एक सर्कल है, दोनों तो सर्कल ही है, दोनों का तो सर्कल ही है, शेप तो सेम है, साइज अलग-अलग है, तो ये दोनों क्या होगा, दोनों सर्कल क्या होगा, सिमिलर होगा, ठीक है ना। चलो ठीक है, अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं जो कि इम्पोर्टेंट है, ठीक है ना। जैसे देखो, आ, मैंने कहा कि दो लाइन पैरेलल है, ये दो लाइन, ठीक है, ये दो लाइन पैरेलल है, ये दोनों लाइन पैरेलल है, ठीक है, दो लाइन पैरेलल है। और जैसे कि मैं बोला ए बी और ये सी और डी, दो लाइन पैरेलल है, तो ट्रायंगल ए बी ओ और ट्रायंगल सी ओ डी, ये दोनों को सिमिलर प्रूफ करना है, ठीक है। दो है जिसमें से बोल दिया है कि ए बी जो है वो पैरेलल है डी सी का, ए बी जो है वो पैरेलल है डी सी का। पैरेलल का सिंबल ये होता है, जानते ही हो, ए बी जो पैरेलल है डी सी का। तो बोला है क्या कि ट्रायंगल ए बी ओ और सी ओ डी ये दोनों क्या है, सिमिलर प्रूफ करना है। अच्छा एक बात बताओ, ये एंगल ये एंगल सेम होगा, angle A O B is equals to angle C O D, C O D क्यों? ये वर्टिकली ऑपोजिट है, वर्टिकली ऑपोजिट है, ठीक है ना, ओपो। और एंगल बी ए सी या बी ए ओ ये इक्वल होगा, ये एंगल और ये एंगल सेम होगा, ओ सी डी, ओ सी डी, क्यों? अल्टरनेट एंगल है, अल्टरनेट है, ठीक है ना। इसके अलावा ये एंगल, ये एंगल भी सेम होगा, angle A B, A B O is equals to O D C, क्यों? Alternate angle. देखो तीन एंगल, दो ट्रायंगल है, दो ट्रायंगल का हमने तीन एंगल को इक्वल कर दिया तो ट्रायंगल क्या हो गया, सिमिलर हो गया, ठीक है, ट्रायंगल सिमिलर हो गया। कौन कौन सा triangle, triangle A B O और ट्रायंगल सी ओ डी, ये दोनों क्या हो गया, सिमिलर हो गया। यहाँ से क्या बात समझ में आया कि अगर दो ट्रायंगल सिमिलर है तो दोनों ट्रायंगल का, दोनों ट्रायंगल का तीनों एंगल जो है वो आपस में सेम होंगे, इक्वल होंगे। जरूरी इसको हम एंगल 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 एग्जाम बोलते हैं, याद रखना। हर जगह पे ना, किताब में या कहीं भी एंगल एंगल ही सिर्फ दिया हुआ रहेगा, तीन एंगल नहीं लिखा। हालांकि यहाँ पे तीन एंगल हुआ लेकिन दो ही एंगल लिख रहे, क्यों? देखो सिंपल सी बात है, अगर ट्रायंगल, दो ट्रायंगल का, दो ट्रायंगल अलग अलग ट्रायंगल का, दो अलग ट्रायंगल का दो एंगल सेम है, तो थर्ड एंगल ऑटोमेटिकली सेम होगा। फॉर एग्जांपल मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, ये एक ट्रायंगल है और एक ट्रायंगल है, इसका एंगल ये एंगल सेम है, ये एंगल ये एंगल सेम है, ठीक है, तो ऑटोमेटिकली ये एंगल ये एंगल भी सेम होगा। याद रखना जब भी एंगल एंगल का बात होगा ना तो हमेशा किताब में या तो तीनों एंगल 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 एक्सियम लिखेगा या फिर सिंपली एंगल एंगल एक्सियम लिखेगा। क्या बात बोला हमने यहाँ पे कि दो ट्रायंगल का तीनों एंगल अगर सेम है, दो ट्रायंगल इक्वी एंगुलर है तो ट्रायंगल सिमिलर होगा। इक्वी एंगुलर का मतलब हो गया दोनों ट्रायंगल का हर एक एंगल कॉरस्पॉन्डिंग एंगल या हर एक एंगल जो है वो सेम है, ठीक है ना। जैसे कि इसमें ये एंगल ये एंगल सेम है, ये एंगल ये एंगल सेम है, ये एंगल ये एंगल सेम है, तो दोनों ट्रायंगल क्या होगा, सिमिलर होगा। Angle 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 axiom important है, इसके ऊपर क्वेश्चन बहुत मिलेगा, ठीक है ना। ये बात समझ में आ गया। दूसरा बात, दूसरा बात क्या बोल रहे हैं कि दो ट्रायंगल है, ठीक है, दो ट्रायंगल है, एक ये ट्रायंगल है और ये एक ट्रायंगल है, ठीक है, ये है ए बी सी, ये है पी क्यू आर, ये दो ट्रायंगल है। दोनों ट्रायंगल का कॉरेस्पॉन्डिंग साइड जो है वो सेम प्रोपोर्शन में है, मतलब कि A B by P Q is equals to B C by Q R is equals to A C C A C A C A by R P. तो ट्रायंगल क्या होगा, सिमिलर होगा, आर इन सेम प्रोपोर्शन, मतलब कि ये साइड ये साइड दो ट्रायंगल का corresponding side are in same proportional, same proportion में होगा तो ट्रायंगल जो है वो सिमिलर हो गया। तो ये ट्रायंगल ये ट्रायंगल सिमिलर होगा। या फिर ये भी कह सकते हैं, देखो दो ट्रायंगल सिमिलर है तो दोनों ट्रायंगल के तीनों एंगल आपस में सेम होंगे यहाँ से, और यहाँ से क्या बात समझ में आया कि अगर दो ट्रायंगल सेम है, उल्टा मैं बात करूँ, कन्वर्स बात करूँ, पहले तो हमने क्या कहा था कि A B by P cube, B C by Q R, A C by P R अगर हो तो ट्रायंगल सिमिलर होगा, और अगर ट्रायंगल सिमिलर है तो A B by P cube, B C by Q R, C A by P R P भी होगा। दो बात बताया, ये तो था तुम्हारा एंगल एंगल एक्सियम, ये क्या है साइड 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 एक्सियम। बात समझ में आ रहा है ना, side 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 axiom. Screenshot लो, एक और क्वेश्चन, इसके ऊपर क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। देखो यहाँ पे ना A D by B D दिया हुआ है three by four, then find B C by D E. B C by D E ये पूछा है। देखो ये एक ट्रायंगल है, ए बी सी एक ट्रायंगल है और ए डी ई एक ट्रायंगल है। इसमें बोल दिया है ना, क्वेश्चन में बोला है कि डी ई जो है वो पैरेलल है बी सी का, ध्यान सुनना, डी ई जो है वो पैरेलल है बी सी का, और ए बी सी एक ट्रायंगल है और ए डी ई एक ट्रायंगल, ये नजर आ रहा है, बिल्कुल नजर आ रहा है। अब जैसे देखो यहाँ पे फोकस करो, ये जो ट्रायंगल है इन ट्रायंगल ए बी सी और ट्रायंगल क्या है ए डी ई, पहले इन दोनों को सिमिलर प्रूफ करना होगा। सिमिलर प्रूफ करने के लिए, अ, हमें कोई दो एंगल को सेम करना होगा या तीन एंगल को, मिनिमम दो एंगल को भी से, सेम करोगे तो काम बन जाएगा, ठीक है ना। तो अब तुम बोलोगे कि सिमिलर को तो अभी हम लोग दो कंडीशन पढ़े थे, क्या पढ़े थे कि if three side of one triangle is proportional to three side of another triangle then triangle are similar. एक ये पढ़े थे। दूसरा क्या पढ़े थे कि अगर ट्रायंगल इक्वी एंगुलर है तो भी ट्रायंगल सिमिलर है। दोनों में से कौन सा लेंगे हम? एंगल वाले लेंगे। पहले जो हमने पढ़ा था, क्या पढ़ा था पहले कि if two triangle are equiangular then triangle are similar. Equiangular का मतलब हो, ये हो गया कि दो ट्रायंगल का तीनों एंगल को इक्वल कर देंगे, दो ट्रायंगल का तीनों एंगल को इक्वल कर देंगे, ट्रायंगल सिमिलर हो गया। यहाँ पे देखो ए बी सी एक ट्रायंगल है, ए डी ई ट्रायंगल है, इन दोनों ट्रायंगल में एंगल डी ए ई और बी ए सी एंगल, ये तो ये तो कॉमन एंगल है, ये तो ऑब्वियस सी बात है, कॉमन है तो इक्वल होगा ही होगा। अब देखो डी ई जो है वो पैरेलल है बी सी का, क्वेश्चन में बोला है, यहाँ मैंने नहीं लिखा पर क्वेश्चन में बोला है कि डी ई जो है वो पैरेलल है बी सी का, डी ई जो है वो पैरेलल है बी सी का, डी ई जो है वो पैरेलल है बी सी का, बी सी का पैरेलल है, तो यहाँ पे ये जो एंगल होगा और ये जो एंगल होगा ये दोनों एंगल सेम होगा, अल्टरनेट एंगल सेम होगा ना, तो यानी कि हम बोल सकते हैं, या फिर ये एंगल ये एंगल सेम होगा। देखो क्या होगा, angle A D E equal होगा एंगल ए बी सी का, तो ट्रायंगल ए बी सी और ट्रायंगल ए डी ई ये सिमिलर है। जब ट्रायंगल सिमिलर हो गया तो हम कह सकते हैं, क्या सकते हैं, क्या कह सकते हैं, बड़ा वाला ट्रायंगल का ए बी बाय छोटे वाले ट्रायंगल का A D is equals to बड़े वाले ट्रायंगल का बी सी बाय छोटे वाले ट्रायंगल का डी ई, बड़े वाले ट्रायंगल का ए सी बाय छोटे वाले ट्रायंगल का ए ई, है ना, कर सकते हैं। अच्छा, हमें कुछ भी नहीं पता है इसमें से, और पूछा क्या है B C by D E, A C by A E से कोई लेना देना नहीं है, हमें A B by A D से मतलब है, पर हमें यहाँ पे A B by B D दिया हुआ है, हमें A B by B D दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है थ्री बाई फोर, तो A B four A B is equals to three B D लिख सकते हैं। अब एक बात बताओ, बी डी कैसे निकलेगा, बी डी कैसे निकलेगा, पूरे साइड से, मतलब कि ए बी से अगर ए डी निकाल दे तो बी डी निकल जाएगा। बात को सुनना, हमें बी डी पता लगाना है। तो अच्छा एक बात बताओ, सिंपल से बात बताओ, A D plus D B is equals to A B है ना, तो हमने क्या किया, बी डी या डी बी, देखो यहाँ से हमने बी डी लिख दिया तो ये क्या होगा, A B minus A D होगा ना, तो हमने क्या किया, बी डी के जगह पे A B minus A D लिख दिया, और ये three A B minus three A D और ये क्या है फोर ए बी, समझ रहे हो ना, आ, बात सही है, सब सब सही है क्या, three A B minus three A D, ओ ओ यहाँ पे ए डी दिया हुआ, मैं ए बी लिख रहा था, ये ए डी है, ठीक है, ये ए डी है, ये ए डी है, ये ए डी है। देखो थ्री ए डी इधर आ जाएगा, सेवन ए डी हो गया, is equals to three A B, तो A B by A D is equals to क्या हो जाएगा, ए डी यहाँ चला गया, थ्री यहाँ चला जाएगा, सेवन बाई थ्री आ जाएगा। ए बी बाई ए डी, देखो A B by A D क्या आ गया, सेवन बाई थ्री आ गया। तो पूछा क्या है, पूछा क्या है, एक बात बता दो जरा सा, पूछा क्या है, B C by D E पूछा है ना, B C by D E पूछा है ना, तो B C by D E is equals to क्या है, A B by A D है, और A B by A D क्या है, सेवन बाई थ्री है, यानी कि सेवन इज टू थ्री ये आंसर होगा। याद रखना ये जो मैंने अभी प्रूफ किया है ना इक्वी एंगुलर वाला से, ये तुमको करीब करीब हर सवाल में ये पूछ लेगा, नहीं पूछेगा मतलब जो क्वेश्चन को सॉल्व करोगे तो ये प्रोसेस अप्लाई होगा। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, अ, मतलब, अ, कॉन्सेप्ट था जो मैंने शुरू में बताया था, एंगल एंगल एक्सियम। देखना कहीं हर क्वेश्चन में तुमको मिल जाएगा। ये स्क्रीनशॉट लो इसका। एक बात और सुनो, इधर मत देखना, इधर मत देखना, ये वाला की तरफ एक बात सुनो। क्या बोला है कि दो ट्रायंगल है, हमने दो ट्रायंगल लिया, ठीक है, दो ट्रायंगल लिया, फिर से एक ये ट्रायंगल है और एक ये ट्रायंगल है, दो ट्रायंगल लिया। दो ट्रायंगल में ये ए बी सी और ये पी क्यू आर, इन दोनों ट्रायंगल में मैंने कहा कि एंगल ए जो है वो एंगल पी के बराबर है, और इन, अ, वो साइड जो एंगल ए को इंक्लूड कर रहा है वो प्रोपोर्शन में, मतलब कि एंगल ए को कौन, अ, इंक्लूड कर रहा है, ए बी और ए सी, है ना। तो हम लिख सकते हैं क्या, A B by P Q is equals to A C by P R. तो triangle A B C similar होगा ट्रायंगल पी क्यू आर का। बात समझ में आया? क्या समझ में आया कि one angle and included side are in proportional, मतलब वन एंगल वन, ये एंगल ये एंगल सेम है और ये एंगल को जो इंक्लूड कर रहा है साइड वो सेम, वो प्रोपोर्शन में है, तो ट्रायंगल क्या हो गया, सिमिलर हो गया। हम लोग तीन चीज, ये क्या हो गया तुम्हारा साइड एंगल साइड, ये क्या होगा side angle side, side angle side. देखो ये साइड था और ये साइड प्रोपोर्शन में है, ये एंगल ये एंगल सेम है, ये साइड ये साइड प्रोपोर्शन में है। हम लोग तीन चीज़ पर है, एंगल एंगल एक्सियम पहला, दूसरा क्या पर है हम लोग साइड साइड साइड, और तीसरा क्या साइड एंगल साइड, ठीक है ना, ये है साइड एंगल साइड। इसके ऊपर यहाँ पे मैंने क्वेश्चन लिख दिया था, ठीक है ना। दो, अ, दो ट्रायंगल प्रोपोर्शन करना है, तीन ही तरीका है। एक तो है एंगल एंगल, तीनों एंगल को इक्वल कर दो या तीनों साइड को इक्वल कर दो, ये प्रोपोर्शन में कर, तीन साइड को, अ, तीन साइड का प्रोपोर्शनल जो है वो सेम होगा, या फिर एक एंगल दो साइड का प्रोपोर्शन, एक एंगल एक एंगल सेम होगा, दो side are in same proportional, ठीक है ना। तो ट्रायंगल क्या होगा, सिमिलर हो गया। तीन बातें, side side side, side angle side, angle angle angle. यहाँ पे क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन बहुत प्यारा है, अच्छा क्वेश्चन है। क्या बोल रहा है कि ये ए पी सी ट्रायंगल है और पी डी बी ट्रायंगल है, जिसमें बोल दिया है कि A B is equal to two P B और C P is equal to two P D, then triangle A A C P और B D P, B B D P, ये दोनों ट्रायंगल क्या है, सिमिलर है। पहले एक बात बताओ कि ये दो ट्रायंगल है, क्या है, ट्रायंगल ए सी पी और ट्राइंगल बी डी पी, इन दोनों में एक बात मुझे बताओ कि angle A P C is equals to angle B P D vertically opposite. याद है हम शुरू में बता रहे थे, पहला जो बताया था उसमें यही बताते थे, ये दोनों एंगल, ये एंगल एंगल वर्टिकली अपोजिट है। अच्छा ये बात तो समझ में आ गई। दूसरी बात, A B is equals to two P B बोला है, A B is equals to A B is equals to two P B, two P B, A B, A B कहाँ है? अच्छा यहाँ पे ए बी, ए बी या फिर A P, C P, A P होगा मेरे ख्याल से, क्वेश्चन गड़बड़ लिखे हम शायद, ए पी है, हाँ क्वेश्चन गलत लिखे, ए पी होगा यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे ए पी होगा, A P is equals to two P B, ठीक है। <clears throat> तो A P is equals to two P B यानी कि A P by P B is equals to two is to one, ठीक है ना। ए पी बाई पी बी क्या होगा, टू इज टू वन। और देखो C P is equals to two P D, C P is equals to two P D यानी कि C P by P D is equals to two is to one, मतलब टू बाई वन, यानी कि A P by P B is equals to C P by C D. देखो आर इन सेम प्रोपोर्शनल, ये सेम प्रोपोर्शन में है, दो एंगल, मतलब ये एंगल ये एंगल सेम है, एक एंगल हमने दिखा दिया और इंक्लूडेड जो साइड एंगल पी को इंक्लूड कर रहा है वो सेम प्रोपोर्शन में है, तो ट्रायंगल क्या हो गया, सिमिलर हो गया, पहला प्रूफ तो हो गया, ठीक है ना। तो ये दोनों सिमिलर हो गया, ठीक है, ट्रायंगल ए सी पी और ट्रायंगल बी डी पी, ये तो सिमिलर हो गया पहला। अब क्या बोला है कि ए सी जो ए सी जो है वो पैरेलल है बी डी का। देखो ये ये दोनों जब प्रोपोर्शन हो गया, इसका मतलब ये हो गया, हम बोल सकते हैं कि ये एंगल ये एंगल सेम होगा, हम बोल सकते हैं angle C A P, C A P, C A P और पी बी डी ये इक्वल होगा एंगल पी बी डी का। सिमिलरली हम बोल सकते हैं क्या, ये एंगल ये एंगल भी सेम है, यानी angle A C P is equals to angle P D B, P D B. तो जब ये ये अल्टरनेट है, ये और ये अल्टरनेट है, यानी कि ए सी जो है वो पैरेलल हो गया बी डी का, ए सी जो है वो पैरेलल हो गया बी डी का। दो बात प्रूफ हो गया, तीसरी बात प्रूफ करना है, प्रूफ नहीं करना, सॉल्व करना है। A C is equals to four point five, मैं इसको इरेज कर दे रहा हूँ अब, ठीक है। क्या है, ए सी दिया हुआ है, ए सी दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, फोर पॉइंट फाइव, ए सी दिया हुआ है फोर पॉइंट फाइव, ए सी, ए सी दिया हुआ है फोर पॉइंट फाइव। अच्छा ये ट्रायंगल, ये ट्रायंगल क्या है, सिमिलर है। जब ये ट्रायंगल, ये ट्रायंगल सिमिलर है तो हम कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं कि A C by B D is equals to A P by P B is equals to C P by P D, बोल ही सकते हैं ना, ऐसा तो बोल ही सकते हैं, ठीक है ना। पूछा क्या है, बी डी पूछा है, ए, ए, इ, इन दोनों को कोई तुम दोनों दो को लेकर सॉल्व कर सकते हो, तुम या तो ये दोनों को लेकर सॉल्व करो या फिर इसको इसको लेकर सॉल्व करो, कोई दो को लेकर सॉल्व करो। क्या है, A C by B D Is equals to A P by P B, वो क्या है two by one, two by one. A C कितना है four point five by B D is equals to two by one, यानी कि B D is equals to क्या हो जाएगा four point five by two, यानी कि टू पॉइंट टू फाइव। बात समझ में आया? बात समझ में आया ना? यहाँ पे हम लोगों ने देखो, यहाँ पे अगर देखा जाए तो दो चीज़ अप्लाई हुआ है, दो ट्रायंगल सिमिलर होगा उसका प्रॉपर्टी। एक तो था तुम्हारा एंगल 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 का एंगल एंगल, अ, नहीं नहीं नहीं, एक तो साइड एंगल साइड वाला हो गया और दूसरा क्या हो गया साइड साइड वाला हो गया। देखो एक क्वेश्चन में दोनों प्रॉपर्टी अप्लाई हो रहा है, एक साइड एंगल साइड वाला हुआ, साइड एंगल साइड, देखो साइड एंगल साइड, ये एंगल ये एंगल इक्वल था, तो इसको कॉरेस्पॉन्डिंग मतलब ये जो एंगल को जो कंटेन कर रहा है साइड, इंक्लूड कर रहा है साइड, वो साइड क्या क्या है एपी और सीपी, और इस एंगल को जो इंक्लूड कर रहा है साइड कौन कौन सा है डीपी और बीपी। देखो वो दोनों सेम प्रोपोर्शन में है तो एक एंगल इक्वल हो गया, साइड सेम प्रोपोर्शन में है तो ट्रायंगल सिमिलर हो गया एक। दूसरा हमने क्या किया, प्रूफ किया एसी पैरेलल है बीडी के, कैसे हमने प्रूफ किया, ये एंगल ये एंगल सेम था, अल्टरनेट एंगल था, ये एंगल ये एंगल सेम है, ये प्रॉपर्टी है। अगर दो साइड पैरेलल होंगे तो अल्टरनेट एंगल, अ, जो होंगे वो सेम होंगे, अगर अल्टरनेट एंगल सेम है तो दोनों पैरेलल होंगे, ठीक है ना। वो मैंने यहाँ प्रूफ कर दिया और यहाँ से क्वेश्चन ये था, यहाँ पे हम लोग साइड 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 वाला प्रॉपर्टी अप्लाई किया है ना, साइड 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 एक्सियम, तुम चाहो तो लिख सकते हो triangle, अ, side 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 axiom के हिसाब से हमने ये प्रॉपर्टी अप्लाई किया और करने के बाद क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया। समझ में आया ना? दो प्रॉपर्टी यहाँ पे अप्लाई हुआ, साइड एंगल साइड और साइड साइड साइड, तीनों मतलब दो प्रॉपर्टी, ठीक है ना। स्क्रीनशॉट लो। इस क्वेश्चन को देखो, क्वेश्चन ये बोल रहा है कि एस बी पैरेलल है एफ ई का, पैरेलल है डी सी का। देखो मैंने एरो लाइन से रिप्रेजेंट किया है, बाकी सब वैल्यू दिया हुआ है और क्वेश्चन पूछा है कि find E F, E F और ए सी, ये दोनों पूछा है, ई एफ और ए सी। अच्छा, हमने यहाँ पे दो ट्रायंगल हमें नजर आया, एक तो ट्रायंगल नजर आया E G F, triangle E G F, और एक ट्रायंगल और नजर आया C G D, C G D. इसमें ये एंगल ये एंगल इक्वल होगा, angle E G F is equals to angle C G D. क्यों? वर्टिकली अपोजिट है, बगल में लिखना पड़ेगा, मैं नहीं लिख रहा हूँ, ठीक है ना, यहाँ पे लिखना पड़ेगा वर्टिकली अपोजिट। उसके बाद ये एंगल ये एंगल सेम होगा, एंगल एफ ई जी, ये एंगल और ये angle D C G, D C G. क्यों अल्टरनेट एंगल है? क्यों अल्टरनेट है? क्योंकि सी डी पैरेलल है एफ ई का, सी डी पैरेलल है एफ ई का, तो जब ये सी डी पैरेलल है एफ ई का तो ये एंगल ये एंगल सेम होगा, ये एंगल ये एंगल सेम होगा, और ये दोनों वर्टिकली अपोजिट तो होगा, ठीक है। ये वर्टिकली अपोजिट है, वर्टिकली अपोजिट और ये अल्टरनेट, अल्टरनेट एंगल है ये। बात समझ में आया ना, ये अल्टरनेट एंगल है। तो ट्रायंगल क्या हो गया, सिमिलर हो गया ना। हमने दो एंगल, एंगल एंगल एक्सियम, दो एंगल को ही सिमिलर इक्वल किया तो ट्रायंगल क्या हो गया, सिमिलर हो गया ना। कौन कौन से triangle, triangle E G F, ये सिमिलर हो गया ट्रायंगल सी जी डी का। ये बात समझ में आया ना। जब ये सिमिलर हो गया तो corresponding side are in same proportional, मतलब कि F E, F E by F E, एक ट्रायंगल का एफ ई दूसरे ट्रायंगल का सी डी, ठीक है, ये इक्वल होंगे, किसके इक्वल होंगे, एफ ई सी डी हो गया, ई जी सी जी, छोट एक ट्रायंगल का ई जी दूसरे वाले ट्रायंगल का सी जी, ठीक है, दूसरे ट्रायंगल का सी जी। ये बात समझ में आ गया। फिर क्या हो गया, इस ट्रायंगल का एफ जी और दूसरे वाले ट्रायंगल का जी डी, ठीक है ना, प्रोपोर्शन में आ गया। अब एक बात बताओ, हमें क्या क्या पता है, हमें निकालना क्या है, एफ ई निकालना है, ठीक है ना। चलो ठीक है, एफ ई निकालना, तो एफ ई की जगह पे हमने एक्स रख दिया। सी डी, सी डी पता है क्या, बिल्कुल पता है ना, पता है क्या, हाँ सी डी एटीन है, लिख दिया हमने एटीन। ई जी पता है फाइव, सी जी पता है टेन, बाकी ये वाला लिखने का कोई ज़रूरत है ही नहीं। तो यहाँ से x is equals to क्या आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। और x हमने क्या माना है, एफ ई माना है, x को क्या माना है, एफ ई। तो एफ ई तो निकल के आ गया पहला क्वेश्चन, एफ ई या ई एफ, ठीक है, ये तो निकल के आ गया नाइन सेंटीमीटर, जिसमें दिया हुआ होगा नाइन, नाइन यूनिट लिख लेते हैं हम, ठीक है। अब क्या पूछा है, ए सी पूछा है। एक ट्रायंगल, दो ट्रायंगल को हमने सिमिलर किया। सिमिलरली यहाँ पे देखो, यहाँ भी देखो, यहाँ, अ, एक ट्रायंगल हमने लेता है ए बी सी, ट्रायंगल हमने लिया ए बी सी, और एक ट्रायंगल ले लिए हम, वो क्या लिए ई एफ सी। ध्यान से देखो, ट्रायंगल ई एफ सी, इन दोनों को भी सिमिलर कर, सिमिलर करना है, इन दोनों को भी सिमिलर करना है। देखो ये जो ट्रायंगल है ए बी सी और ये जो ट्रायंगल है ई एफ सी, ठीक है। एक काम करो, मैं जैसे इसको इरेज कर रहा हूँ, ठीक है, इसको इरेज कर दे रहा हूँ, ठीक है, इरेज कर दिया हमने, इसको भी यहाँ से भी इरेज कर दे रहे हैं थोड़ा सा, बाकी तो समझ में आ ही गया है। तो अब देखो ये, ये ट्रायंगल और एक ये ट्रायंगल नजर आ रहा है, इसमें एंगल सी जो है ना वो कॉमन तो है ना, दोनों ट्रायंगल में कॉमन है एंगल सी, एंगल सी जो है वो कॉमन है तो इक्वल तो होगा, यानी कि A C B is equals to E C F, E C F. अच्छा एक बात बताओ, ये और ये पैरेलल होगा तो जाहिर सी बात है ना, ये एंगल ये एंगल सेम होगा, यानी कि angle A B C is equals to angle F E F C, E F C, समझ में आ गया ना। तो ट्रायंगल ए बी सी जो होगा वो सिमिलर हो गया ट्रायंगल ई एफ सी का, सिमिलर हो गया ना। जब ट्रायंगल सिमिलर हो गया तो कॉरस्पॉन्डिंग साइड जो होगा वो सेम प्रोपोर्शन में भी तो होगा ना, आर इन सेम प्रोपोर्शनल, देख रहे हो यहाँ angle angle axiom, side side axiom दोनों आया। यहाँ भी देखो एंगल एंगल एक्सियम और साइड साइड एक्सियम आया। क्लियर हो गया ना ये बातें? चलो ठीक है, मुझे बता दो जरा सा क्या पूछा है। ए ई ए सी पूछा है ना, ए सी पूछा है, यानी कि बड़ा वाला ट्रायंगल का ए सी, बड़े वाले ट्रायंगल का ए सी बाय छोटे वाले ट्रायंगल का ई सी है ना, इज इक्वल्स टू बड़े वाले ट्रायंगल का ए बी, तो छोटे वाले ट्रायंगल का क्या होगा, बोलो बोलो, छोटे वाले ट्रायंगल का क्या होगा, ई एफ। ठीक है, बड़े वाले ट्रायंगल का बी सी और छोटे वाले ट्रायंगल का एफ सी लिख सकते हैं ना, आर इन प्रोपोर्शनल। अब एक बात बताओ क्या करना है, बस वैल्यू पुट करना है। ए सी पता है हमें, नहीं पता, ए सी तो निकालना है। ई सी पता है क्या हमें, पता है ई सी कितना, देखो टेन प्लस फाइव फिफ्टीन है, लिख दिया हमने। ए बी पता है क्या, ए बी हाँ पता है फिफ्टीन है। और ई एफ पता है क्या, ई एफ हाँ अभी निकल के आया था ना नाइन। तो देखो थ्री से ये कटा, थ्री से फाइव कटा, थ्री से ये फाइव कटा, यानी कि A C is equal to twenty five unit और E F is equal to nine. इसका आंसर चेक करना चाहेंगे, हाँ ठीक है। एक बात और, हमने क्वेश्चन में नहीं देखा कि इसका यूनिट क्या दिया हुआ है, सेंटीमीटर में दिया हुआ है ना क्या दिया हुआ है। अगर नहीं दिया हुआ होगा तो सिर्फ हम यूनिट लिखेंगे यहाँ पे नाइन यूनिट और ट्वेंटी फाइव यूनिट, और अगर सेंटीमीटर में दिया हुआ होगा तो सेंटीमीटर लिखेंगे। अच्छा क्वेश्चन था, स्क्रीनशॉट लो इसका। देखो ये क्वेश्चन में अच्छा क्वेश्चन है, क्या बोल रहा है कि ये ट्रायंगल दिया हुआ है, इस ट्रायंगल में बोल दिया कि ये राइट एंगल है, ये राइट एंगल है वगैरह वगैरह सब बोला हुआ है। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, ए डी एफ यानी ए डी एफ और एफ ई सी क्या बोल रहा है। पहला पहला क्या बोल रहा है यहाँ पे देखो तो कि, अ, ट्रायंगल ए डी एफ और triangle F E C, triangle triangle F E C, इसको क्या करना है, सिमिलर प्रूफ करना है। क्या करना है, सिमिलर प्रूफ करना है, सिमिलर प्रूफ करना है इसको, ठीक है ना। अब एक बात बताओ, एक बात बताओ, इस ट्रायंगल और इस ट्रायंगल में यहाँ पे 90 डिग्री है तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे 90 डिग्री होगा, ये 90 डिग्री है ही। चलो ठीक है, तो हम ये बोल सकते हैं क्या angle A D F is equals to angle F E C, क्यों, राइट एंगल है इसके हिसाब से ना, इक्वल होगा ना एफ ई सी और ये एंगल, दो ट्रायंगल, ये ट्रायंगल और इस ट्रायंगल में ये एंगल ये एंगल सेम होगा, क्यों, क्योंकि ये राइट एंगल है और एफ ई पैरेलल है बी डी का, या यूँ कह ले एफ ई पैरेलल है ए बी का, तो ये एंगल ये एंगल भी सेम होगा, यानी कि angle C F E, C F E ये इक्वल होगा एंगल एफ ए डी का, एफ ए डी का, तो हो गया triangle A D F similar हो गया ट्रायंगल एफ ई सी का। क्यों, एंगल एंगल एक्सियम के हिसाब से दो एंगल को इक्वल कर दिया हमने, याद है ना मैंने बताया था लास्ट टाइम, मतलब पढ़ा अभी जब क्लास स्टार्ट किया था, या तो तीनों एंगल को सेम करो या फिर कोई दो एंगल को सेम करो, हमने दो एंगल को सेम किया, सिमिलर प्रूफ कर दिया, ठीक है ना, एक हो गया। दूसरा दूसरा क्वेश्चन क्या बोला, triangle A D F, A D F और ट्रायंगल और ट्रायंगल ए बी सी, इसको क्या करना है, सिमिलर प्रूफ करना है। तो देखो ए डी एफ और ए बी सी, मतलब कि अगर हम इसको इरेज कर दे, अगर इसको इरेज कर, इसको इरेज कर दे तो एक ट्रायंगल कौन सा बना ए डी एफ और एक ट्रायंगल कौन सा बना ए बी सी। इन दोनों में एंगल ए तो कॉमन ही है ना, एंगल ए तो कॉमन ही है ना। F A D, F A D छोटे वाले ट्रायंगल का और बड़े बड़े वाले ट्रायंगल का बी ए सी या सी ए बी, कोई भी एक ले लो, ये तो कॉमन है। और ये एंगल जो है A D F, A D F जो है वो इक्वल है एंगल ए बी सी का। क्यों? क्योंकि ये भी तो राइट एंगल ही है। तो ट्रायंगल ए डी एफ जो हो गया वो सिमिलर होगा ट्रायंगल ए बी सी का। कोई दिक्कत है क्या? नहीं है ना। तीसरा बात, find F E, F E बोला, एफ ई कहाँ है? यहाँ है एफ ई। अच्छा एक बात बताओ, ये जो, ये जो भी हम लोग प्रूफ किए थे इसमें, इसमें हम लिख सकते हैं क्या कि छोटे वाले ट्रायंगल, मतलब ये एक ट्रायंगल का ए डी बाई, मतलब दो ट्रायंगल अगर सिमिलर है तो corresponding side are in same proportional, मतलब कि A D by F E लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। यहाँ हम ये भी लिख सकते हैं कि F D, D F by C E, D F by C E लिख सकते हैं, और भी लिख सकते हैं ए ई बाई ई सी, हमें उससे मतलब ही नहीं है, ठीक है ना। तीसरा पॉइंट को हम यहाँ पर सॉल्व कर रहे हैं। अच्छा ए डी पता है क्या? हाँ पता है, ए डी तो पता है, बिल्कुल पता है, ए डी पता है ना हमें, कितना पता है ए डी? ये पता है सिक्स। एफ ई पता है क्या? नहीं, वही तो निकालना है ना, हाँ वही निकालना है, उसको हम एक्स मान ले रहे हैं। डी एफ पता है क्या? नहीं पता है। अरे ये एट है तो ये भी तो एट ही होगा ना, ये एट है ये भी एट ही होगा ना, तुम लिख दिए डी एफ की जगह पे एट। और सी ई, सी ई पता है क्या? पता है फोर, तो फोर से टू बार में क्या है, टू से थ्री गया, यानी कि एक्स इक्वल्स टू थ्री, यानी कि एफ ई जो हो गया वो थ्री। अब मैंने ध्यान से नहीं देखा कि वो यूनिट दिया हुआ या सेंटीमीटर दिया हुआ, यूनिट दिया मतलब नॉर्मल दिया हुआ रहेगा तो सिर्फ यूनिट, और ऐसे दिया हुआ रहेगा तो सेंटीमीटर, जो भी यूनिट दिया हुआ रहेगा। एक बात तो क्लियर होगा, ठीक है ना, ये बात भी क्लियर होगी। तीसरा पॉइंट भी क्लियर होगा। चौथा पॉइंट, चौथा क्या बोला कि area of triangle A D F is to area of triangle A B C. अच्छा A D F, A D F इसका एरिया निकालना होगा तो क्या करोगे, हाफ इंटू बेस, बेस क्या है ए डी और हाइट क्या है एफ डी, लिख सकते हो। अच्छा इसका क्या निकलना पड़ेगा, हाफ, बेस क्या होगा ए बी, बेस क्या होगा ए बी, और हाइट किसका बात किया है, area of triangle A B C का ना, तो बेस क्या हो गया ए बी, और हाइट कितना होगा, हाइट का बात करें तो ये कितना होगा हाइट, आ, क्या होगा, B E plus E C यानी कि ट्वेल्व, यानी कि बी सी। देखो हाफ हाफ तो कट गया। ए डी क्या है, सिक्स है। एफ डी कितना है, एफ डी, एफ डी पता है ना हमें, हमें पता है, हाँ वो तो एट ही है ना, ये तो एट ही है। ए बी ये कितना है, सिक्स है, और ये एट था। डी बी पता है कहीं भी हमें, डी बी कहीं पता है, क्वेश्चन में दिया हुआ था क्या नहीं दिया हुआ था? ए बी, एक मिनट मुझे देखने दो क्वेश्चन में। हम्म, ठीक है, देखते हैं उसको भी देख लेते हैं, ठीक है देख लेते हैं ये डी बी कैसे निकल के आएगा। आ, अच्छा ये तो हो गया, ए बी नहीं दिया हुआ था क्वेश्चन में, ए बी तो नहीं पता है, बी सी, बी सी पता है कितना, ट्वेल्व पता है, ठीक है। ए बी नहीं पता है और बी सी कितना है, ट्वेल्व है। चलो ठीक है, और देखते हैं ए बी यानी कि बी डी क्या बात कर रहा है ना, बी डी कहीं से कुछ भी निकल के आएगा, आ, नहीं निकल के आएगा। हम्म, देखो एक बात बताओ, <clears throat> एक बात बताओ, ये अ, अगर हम लोग अ, उसका बात करें, किसका बात करें, देखो A D F triangle A D F और ट्रायंगल ए बी सी, ये दोनों तो सिमिलर था ना, दोनों तो सिमिलर था। तो ए डी एफ का ए डी, छोटे वाले ट्रायंगल का ए डी बाई बड़े वाले ट्रायंगल का ए बी, छोटे वाले ट्रायंगल का F D, F D by बड़े वाले ट्रायंगल का बी सी, समझ रहे हो ना। और भी एक साइड लिख सकते हैं पर नहीं लिख रहे हमें दो काम दो से ही मतलब है हमें। ए डी पता है सिक्स, ए बी पता है नहीं, एफ डी पता है हाँ, एफ डी कितना एट है, बी सी पता है क्या, हाँ पता है ट्वेल्व है। तो चार से दो, चार से तीन, दो से तीन, यानी ए बी कितना आया, नाइन आया। देख रहे हो ए बी क्या है, नाइन आया, देख लो नाइन आया। तो यहाँ पुट कर दो, six into eight, A B कितना है नाइन इंटू ट्वेल्व, चार से कटेगा दो बार में, ये तीन बार में, तीन से दो, फोर बाई नाइन यानी four is to nine. Answer check करने दो हमें, हाँ फोर इज टू नाइन, समझ में आ गया। ये, ये ए बी एक अलग से निकालना था जो कि हमने निकाल के तुम्हें दिखाया। ये, ये कहाँ से निकल के आया, यहाँ से। देखो इसको और इसको जब हमने सिमिलर प्रूफ कर दिया तो हम लिख सकते हैं। देखो जरूरी नहीं कि हम तीनों साइड को लिखें, हम हमें जहाँ से आंसर आ जाता है बस वहाँ तक ही लिखना है। ये क्वेश्चन अच्छा था, स्क्रीनशॉट लो इसका।
देखो इधर मत देखना, मैं भी बताने वाला हूँ बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम यानी थेल्स थ्योरम। क्या कहलाता है थेल्स थ्योरम, जैसा सुन लो। क्या बोल रहा है कि, अ, ट्रायंगल के किसी एक साइड के पैरेलल एक लाइन ड्रॉ किया जो अदर टू साइड को अलग-अलग पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है, डी और ई पे मान लो, तो ये जो लाइन है अदर टू साइड को डिवाइड करेगा सेम प्रोपोर्शनल में, मतलब कि A D by D B, E D by D B is equals to A E by A C. बात समझ में आया ना, ठीक है ना, बात समझ में आया ना, ये ए ई बाई ए सी। देखो इसी कॉन्सेप्ट का यूज करके इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। यहाँ पे तुमको सॉल्व करने को मिलेगा ऐसा क्वेश्चन, शॉर्ट क्वेश्चन में एग्जाम में मिल सकता है इसके ऊपर, थेल्स थ्योरम के ऊपर। यहाँ पे क्या बोल रहा है, ए एक्स और एक्स बी दिया हुआ है, पूछ रहा है A Y by Y C according to Thales theorem, apply Thales theorem. जब थेल्स थ्योरम को अप्लाई करेगा यहाँ पे तो ये क्या हो जाएगा, ये जब हम यहाँ पे थेल्स थ्योरम अप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पे A X by X B is equals to A Y by Y C, Y C है ना। तो ए एक्स कितना है, 3 है, एक्स बी कितना है, 1.5 है, और A Y by Y C यही तो पूछा है, A Y by Y C ये क्या हो जाएगा, टू बाई वन, ठीक है ना, two by one, two is to one, आ गया आंसर, खत्म कहानी इसका। अब क्या बोला कि एक्स वाई पूछा है, एक्स वाई पूछा है, हमें तो नहीं पता एक्स वाई कैसे पता चलेगा। चलो ठीक है, देखो ये जो ट्रायंगल है, एक है ए बी सी और एक ट्रायंगल है ए एक्स वाई। इस, अ, दो ट्रायंगल को अगर हम सिमिलर कर दे, याद है सिमिलर कर दे, अभी पढ़ रहे थे हम लोग, क्या है देखो यहाँ पे ए बी सी, इसमें क्या है कि एंगल ए जो है दोनों में कॉमन है, यानी कि B A C, B A C is equals to angle X A Y, X A Y. और देखो ए एक्स वाई पैरेलल है बी सी का, तो ऑब्वियस सी बात है angle X angle B equal होगा, यानी कि A X Y is equals to angle A B C. तो ट्रायंगल क्या हो गया, सिमिलर हो गया, ए बी सी जो है वो सिमिलर हो गया ट्रायंगल ए एक्स वाई का। जब ये सिमिलर हो गया तो अब इसका जो कॉरेस्पॉन्डिंग साइड होगा, बड़े वाले side corresponding side are in same proportional, याद है हम लोग पढ़ रहे थे ना एंगल एंगल एक्सियम, उसमें क्या होगा A B by A X is equals to B C, बड़े वाले ट्रायंगल का बी सी, छोटे वाले ट्रायंगल का एक्स वाई, बड़े वाले ट्रायंगल का ए सी, छोटे वाले ट्रायंगल का ए वाई, ठीक है ना। ए बी, ए बी कितना है, ए बी कितना है, ए बी कितना है, 4.5 है, पुट कर दो, ए बी कितना है 4.5 है ना, कैसे ए बी, ये तो 3 है, ये 1.5 है, तो 4.5 हो गया। ए एक्स, ए एक्स कितना है, ए एक्स कितना है 3 है, बी सी कितना है 6 है, और एक्स वाई नहीं पता, वही तो निकालना है, बाकी को हमको लेने से मतलब ही नहीं है, है ना, सॉल्व करने उसको लेने की जरूरत ही नहीं है। तो यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, X Y is equals to 3 से डिवाइड हो जाएगा ना 1.5, तो 1.5 बाई सिक्स, सिक्स एक्स वाई, देखो कुछ गड़बड़ कर रहे हैं हम यहाँ पे, सिक्स बाई वन पॉइंट फाइव होगा, सिक्स बाई वन पॉइंट फाइव यानी कि सिक्सटी बाई फिफ्टीन यानी कि फोर, ठीक है, ये आंसर है क्या, हाँ यही आंसर है। समझ में आया ना, बेसिक प्रोपोर्शनल थ्योरम को हमने क्वेश्चन का कर लिया, स्क्रीनशॉट लो इसका।
देखो फटाफट इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं, आखिरी क्वेश्चन है ये, उम्मीद है। देखो क्या बोल रहा है कि आ, ये ए बी सी एक ट्रायंगल है और D E F B C एक पैरेललोग्राम है, है ना, पैरेललोग्राम है ना, हाँ पैरेललोग्राम है, ठीक है। बस क्वेश्चन में ये बोला और बाकी दिया हुआ है, ई एफ दिया हुआ है, A D is to D B दिया हुआ है, ई एफ दिया हुआ है यहाँ पे, और A E is to E C पूछ रहा है, A E is to E C और A D is to D B दिया हुआ है। तो हम झट से क्या करेंगे कि पुट कर देते हैं, A D by D B is equals to A E by E C और A D by D B क्या है फोर बाई फाइव, तो A E by E C is equals to four by five, क्योंकि थेल्स थ्योरम, अरे थेल्स थ्योरम बोला कहाँ, गलत हो जाएगा ऐसे करोगे तो। थेल्स थ्योरम बोला कहाँ, यहाँ पे तो बोला ही नहीं है थेल्स थ्योरम, यहाँ पे सिर्फ क्या बोला, D F C B parallelogram है। अब सुनो, पैरेललोग्राम है तो डी एफ जो है वो पैरेलल होगा बी सी का, डी एफ जो है वो पैरेलल होगा बी सी का, डी एफ पैरेलल है तो डी ई भी तो पैरेलल होगा बी सी का, डी ई पैरेलल हो गया बी सी का। अब थेल्स थ्योरम अप्लाई हो सकता है और उसके बाद ये लिख सकते हो। तुम्हें बोलना पड़ेगा कि डी ई पैरेलल है बी सी का, क्यों, क्योंकि डी एफ पैरेलल है बी सी का, क्यों डी एफ पैरेलल है बी सी का, क्योंकि D F B C parallelogram है और पैरेललोग्राम का अपोजिट साइड जो है वो पैरेलल होता है, इसलिए अब थेल्स थ्योरम अप्लाई होगा और अप्लाई करके तुम ये निकाल सकते हो। मैं नहीं लिख रहा हूँ, ठीक है ना, बिना उसके लिखे अगर इसको लिखोगे तो काट के बराबर कर देगा। चलो ठीक है, ये अब हटो यहाँ से, आगे बढ़ते हैं। दूसरा क्या पूछा है, डी ई पूछा है, डी पूछा है। अगेन यहाँ दो ट्रायंगल दिख रहा है, एक ये ट्रायंगल एक ये ट्रायंगल। कौन कौन सा ट्रायंगल दिख रहा है, ट्रायंगल ए बी सी और ट्रायंगल ए डी ई। इन दोनों को पहले सिमिलर करते हैं, है ना, सिमिलर करते हैं। तो एक बात बताओ, ये एंगल तो सेम होगा, अभी तुम लोग किए ही ना, अभी तो किए थे। Angle D A E, angle D A E ये इक्वल होगा एंगल बी ए सी का, और ये और ये पैरेलल है तो angle A D E equals to angle A B C, तो ट्रायंगल सिमिलर हो गया, ट्रायंगल ए बी सी और ट्रायंगल ए डी ई ये सिमिलर हो गया। जब ये सिमिलर हो गया तो corresponding side are in same proportional, मतलब कि छोटे वाले यहाँ पे हम बोल सकते हैं छोटा ट्रायंगल का side A C A D by बड़े वाले ट्रायंगल का ए बी, फिर छोटे वाले ट्रायंगल का ए ई बड़े वाले ट्रायंगल का ए सी, फिर छोटे वाले ट्रायंगल का डी ई बड़े वाले ट्रायंगल का साइड क्या होगा बी सी। पर यहाँ तो हमें कुछ भी नहीं पता है, कुछ भी पता है क्या कि निकाल लें हम झट से, कुछ भी तो नहीं पता है हमें, कैसे निकाल लेंगे, कुछ भी तो नहीं पता है। मतलब कि जैसे कि ए डी बाई डी ए, अ, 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 क्या पूछा है यहाँ पे, ई एफ दिया हुआ फिफ्टीन, ई एफ से क्या लेना देना हमें, कोई लेना देना है क्या, देखते हैं क्या करना है।
A D is to D B दिया हुआ है और A D is to D B दिया हुआ है। चलो यहाँ से ये निकल जाएगा और A E is to E C, चलो ठीक है वहाँ से वो निकल जाएगा D E by B C, D E by B C, ठीक है। देखते हैं क्या करना है। <clears throat> अच्छा एक बात बताओ, एक बात बताओ, यहाँ पे ये दिया हुआ है A D is to D B दिया हुआ है ना, A D is to D B यानी A D by D B, ये दिया हुआ है four by five, A D five A D four D B, D B याद करो कुछ दिन पहले हम करवाए थे सवाल, फोर डी बी की जगह पे लिख सकते हैं A B minus A D, तो ये four A B minus four A D, ये हो गया five A D, four A D आ जाएगा, तो ये डायरेक्ट में लिख दे रहा हूँ यहाँ पे nine A D is equals to four A B, यानी कि A B by A D is equals to क्या हो जाएगा नाइन बाई फोर। एक तो निकल के आ गया यहाँ पे A D by A B है, हमने A B by A D निकाला, तो ठीक है यहाँ से ले सकते हो क्या A D by A B is equals to nine, गलत बोल दिया हमने, फोर बाई नाइन, ठीक है। चलो ठीक है, A D by A B four by nine तो लिख दोगे, पूछा क्या है यहाँ पे डी ई पूछा है ना, डी ई, बी सी नहीं पता हमें, बी सी नहीं पता, और पूछा क्या है डी। अच्छा एक बात बताओ, बी सी जो है वो बराबर नहीं हो सकता किसका, डी एफ का, डी एफ का, और डी एफ क्या है, D E plus D E plus E F, और डी ई क्या है वो तो पूछ रहा है, ई एफ कितना है फिफ्टीन है, यानी अब देखो अब ये हो गया, अब ये हो गया, देखो A D by A B, A D by A B कितना है फोर बाई नाइन, लिख दो यहाँ पे। ए ई और ए सी को लेना देना हमें नहीं लेना देना, हटा दो। डी ई, डी ई की जगह पे क्या लिखोगे, डी ई लिखो, डी की जगह पे एक्स लिखो, और बी सी, ये बी सी था ना, ये क्या है डी ई प्लस फिफ्टीन यानी कि एक्स प्लस फिफ्टीन। अब सॉल्व कर लो इसको यहाँ से, तो क्या होगा four x plus sixteen is equals to nine x, ये इधर चला जाएगा, ये इधर चला गया, तो five x is equals to sixteen, x is equals to twelve. मुझे देख लेना चाहिए एक बार इसका आंसर क्या आया है, एक्स इक्वल्स टू ट्वेल्व, हाँ x is equals to twelve यानी कि डी ई ट्वेल्व आया है, एक तो निकल के आ गया। अभी बी सी बचा है, अभी बी सी बचा है, अभी बी सी बचा है, बी सी बचा है, वो तो आराम से निकल जाएगा, उसमें तो कोई झंझट ही नहीं है। देखो बी सी बचा है, बी सी यहाँ है, A D by A B, A D by A B कितना है फोर बाई नाइन है, ठीक है। डी ई, डी ई कितना आया था, आया था डी ई कितना आया था ट्वेल्व आया था, और बी सी ज्यों का त्यों लिख दो, तो अब ये फोर से थ्री बार में कट गया, यानी B C is equals to twenty seven, B C twenty seven, हाँ ट्वेंटी सेवन, ये भी आंसर आ गया। तो मैंने similarity चैप्टर को कवर किया, और पूरा कवर कर लिए। नेक्स्ट वीडियो होगा सर्कल के ऊपर होगा। हमने जो जो कॉन्सेप्ट बताया, हर कॉन्सेप्ट एक क्वेश्चन किया, तुम लोग भी एक एक क्वेश्चन कर लोगे तो दिमाग में पूरा सेट हो जाएगा। एग्जाम में ना, मतलब जो क्वेश्चन पढ़ाया, जो कॉन्सेप्ट पढ़ाया, उसी कॉन्सेप्ट के बेसिस पे क्वेश्चन आएगा। हम ये नहीं बोलेंगे इसी के भीतर से आएगा, बिल्कुल नहीं, ठीक है ना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।